आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question is a clock pendulum made of invar has a period of 0.5 second at 20 degrees Celsius. If the clock is used in a climate where average temperature is 30 degree Celsius, what correction may be necessary at the end of 30 days? Alpha invar is 7 into 10 raised to power minus का 7 per degree Celsius. Okay, तो यहाँ देखो क्वेश्चन में क्या है कि एक क्लॉक पेंडुलम है जो कि किससे बना हुआ है, इनवार से। उसका जो टाइम पीरियड है वो 0.5 सेकेंड है एट 20 डिग्री सेल्सियस पे। और यहाँ पे देखो बोला है कि if the clock is use in a climate, अगर इस क्लॉक को हम एक ऐसे क्लाइमेट में यूज कर रहे हैं जहाँ पे एवरेज टेम्परेचर जो है वो 30 डिग्री सेल्सियस हो, तो what correction may be necessary, तो कितना करेक्शन करना जरूरी होगा at the end of 30 days. और ओके, और alpha invar की यहाँ पे हमें वैल्यू दी है seven into ten raise to power minus का सेवन पर डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, तो यहाँ पे देखो क्लॉक पेंडुलम है। ओके, तो क्लॉक पेंडुलम में जो टाइम पीरियड होता है T is equal to two pi under root में एल अपॉन में जी। ओके, ये होता है। और जी है यहाँ पे हमारा acceleration due to gravity, acceleration due to gravity. Okay, तो यहाँ पे देखो टेम्परेचर चेंज हो रहा है। ओके, तो जी को यहाँ पे हम कांस्टेंट मानेंगे। ओके, तो अब यहाँ पे जी कांस्टेंट है। ओके, और टू पाई भी कांस्टेंट है। ओके, तो यहाँ पे डेल्टा टी बाई टी में जो करेक्शन होगा वो कितना हो जाएगा, वो आ जाएगा यहाँ से वन बाई टू और delta L by L. Okay, G constant है, इसको मान लिया मैंने इक्वेशन फर्स्ट। ओके, अब देखो टेम्परेचर चेंज होगा तो क्या होगा, लेंथ में ही एक्सपेंशन होगा। ओके, तो यहाँ पे डेल्टा एल जो होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, delta L is equal to में L alpha delta T. Okay, ये हो जाएगा delta L is equal to L alpha delta T. Okay, और डेल्टा टी है यहाँ पे हमारा क्या, temperature difference, temperature difference. Okay, ये है temperature difference. Okay, so delta T over T is equal to में कितना आ जाएगा, one by two. Okay, delta L की जगह यहाँ पे क्या रख देंगे, एल alpha डेल्टा टी, और अपॉन में क्या आ जाएगा, एल, एल से एल यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा। So delta T is equal to में क्या आ रहा है यहाँ से, T by two alpha delta T. Okay, अब end of the thirty days हमें निकालना है। Okay, correction, so delta T is equal to thirty, okay, और इनटू में डेल्टा टी। ओके, तो थर्टी डेज बाद बताना है, तो टी बाई टू इंटू में alpha डेल्टा टी। ओके, तो यहाँ पे देखो वन डे थर्टी डेज है ये, तो वन डेज is equal to कितने सेकंड होते हैं वन डेज में, ये होते हैं यहाँ पे हमारा one day is equal to second होते हैं यहाँ पे हमारे three eight point six four, one day में हमारे सेकंड होते हैं eight point six four into में ten raise to power four second. Okay, so यहाँ पे delta T is equal to में कितना आ जाएगा, ये आएगा यहाँ से हमारा देखो thirty, eight point six four into में ten raise to power four और टाइम पीरियड कितना दिया था पॉइंट फाइव सेकेंड। ओके, और इंटू में alpha, alpha यहाँ पे दिया है हमें invar का सेवन इंटू में ten raise to power minus का सेवन, सेवन इंटू में ten raise to power minus seven. Okay, और डेल्टा टी टेम्परेचर डिफरेंस यहाँ पे देखो कितना हो गया, ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड से थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, तो यहाँ पे टेम्परेचर डिफरेंस हो गया टेन। ओके, और डिवाइडेड बाई कितना टू। ओके, तो यहाँ पे देखो डेल्टा टी जो है वो कितना आएगा मेरा, इसको कैलकुलेट करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो ये आ जा रहा है यहाँ पे हमारा कितना थर्टी। ओके, तो यहाँ पे देखो कैलकुलेट करते हैं इसको, थर्टी इंटू में eight point six four, eight point six four और इंटू में ज़ीरो पॉइंट फाइव और इंटू में सेवन और इंटू में यहाँ पे कितना है टेन। ओके, तो ये आ रहा है nine thousand seventy two. Okay, और पावर कितना बचेगा ten raise to power minus का थ्री। ओके, और divided by two. Okay, so delta T is equal to यहाँ से देखो कितना आ रहा है ये, इसको मैं लिख सकता हूँ नाइन पॉइंट ज़ीरो सेवन टू और डिवाइडेड बाई टू। ओके, तो यहाँ पे ये हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू, तो यहाँ पे ये आ जाएगा four point five three six. Okay, so delta T is equal to में आ रहा है यहाँ से मेरा four point five three six second. Okay, तो इतना हमें करेक्शन करना पड़ेगा ओके टाइम में। सो यहाँ पे ये आ जाएगा four point five three six second. Okay, तो this is my answer for this question. I hope you like this video and thanks for watching.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।